नमस्कार भूमिपुत्र किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Crop Advisor पर। किसान भाइयों, मैं जसपन सिंह आपके लिए नई नई वीडियो जिस फसल का समय चल रहा हो लेके आता हूँ। हर फसल की बीज किस्में, फसलों में लगने वाले रोगों, कीटों, खरपतवारों के बारे में जानकारी व उसका समाधान बताता हूँ। अगर आपको किसी फसल किस्म, रोग, कीट, खरपतवार या किसी प्रोडक्ट के बारे में जान जानना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप मुझसे पहली बार जुड़े हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें ताकि मेरे द्वारा डाली गई वीडियो आप तक पहुंच सके। आज अपना टॉपिक है चने की सुंडियों के बारे में। इस समय फरवरी का प्रथम सप्ताह चल रहा है और इस समय दिन में तेज़ धूप होगी और रातें ठंडी होती हैं, जो सुंडियों के लिए अनुकूल समय है, जिससे सुंडियों के अंडे जल्दी परिपक्व होंगे और लार्वा भी जल्दी जल्दी तैयार होंगे। तो सर्वप्रथम बात करते हैं कतरा सुंडी के बारे में। कतरा सुंडी के बारे में, यह सुंडी मिट्टी में दो से चार इंच गहराई में छिप कर रहती है। यह पौधे के ऊपरी भाग जैसे कोमल पत्तियाँ, कोमल टहनियाँ, तना खा जाती है। सुंडियों का रंग गहरा भूरा व सिर लाल होता है। उसके बाद बात करते हैं फली छेदक या पॉड बोरर। इसको इसका बायोलॉजिकल नाम है helicopra armigera. यह चने का खतरनाक कीट है जो पचहत्तर प्रतिशत उपज कम कर देता है। ये पत्तियों पत्तियों में सभी प्रकार की फलियों, चाहे कच्ची हो पक्की हो, सभी को चट कर जाती है। फलियों पर गोलाकार छेद बनाकर अंदर के दानों को खा जाती है और सिर्फ रह जाता है छिलका। उसके बाद बात करते हैं कटबर्म की। ये जो छुंडी सुंडी है ये मिट्टी में ही रहती है और मिट्टी के पास से पौधे के, चने के पौधे को काट देती है, जिससे कि पौधा सूख जाता है। अब बात यह आती है कि इनका नियंत्रण कैसे करें। सबसे पहले कतरा सुंडी, फली छेदक, कटबर्म, इन सभी को एक ही स्प्रे से कंट्रोल किया जा सकता है। तो दोनों तीनों के नियंत्रण के लिए सर्वप्रथम बात कर लेते हैं हेलिकोप्रा। हेलिकोप्रा के लिए helicopvra armigera four pheromone trap card लगाए जा सकते हैं। Helicoptra armigera pheromone card जो प्रति एकड़ पाँच कार्ड प्रति एकड़ पर्याप्त रहते हैं। ये कार्ड शुरुआती अवस्था में ही लगा देने चाहिए, जिससे कि नर कीट इन कैप्सूल की जो ल्यूर उसमें डाले जाते हैं उनकी गंध से आकर्षित होकर ट्रैप में फंस जाते हैं। ये ल्यूर को जो कैप्सूल ट्रैप में लगाए जाते हैं उन उनको कहते हैं। ल्यूर को 25 दिनों के 20 से 25 दिनों के बाद इसको बदल सकते हैं और नए ल्यूर लगा सकते हैं।
अब आपको बताता हूँ रासायनिक नियंत्रण। अगर सुंडी सुंडियों की संख्या कम है तो आप हल्की स्प्रे से ही काम चला सकते हैं, लेकिन अगर एक खूड में एक मीटर की दूरी पर एक सुंडी मिलती है तो आप हल्के में न लें, बढ़िया नियंत्रण करें। तो रासायनिक नियंत्रण की दवाएँ ये हैं, मैं आपको बताता हूँ। एमा पहली है एमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट एस जी, जिसको प्रोपल proclaim के नाम से भी जानते हैं। इसकी मात्रा पॉइंट सिक्स पॉइंट सिक्स से पॉइंट सेवन पर लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। या दूसरे नंबर पर है फ्लूबेंडामाइड बीस परसेंट, इसकी मात्रा चार से इसकी मात्रा पॉइंट फोर से पॉइंट फाइव ग्राम पर लीटर एक प्रति लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर इसका छिड़काव कर सकते हैं। ये भी बहुत बढ़िया रसायन है। इसके बाद तीसरे नंबर पर आता है फ्लूबेंडामाइड उनतालीस उनचालीस पॉइंट पैंतीस प्रतिशत। इसकी जो मात्रा हमें देनी है पॉइंट टू फाइव से point point three zero zero gram पर लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर इसका छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद है आता है क्लोर क्लोरेंट्रानिलीप्रोल अठारह पॉइंट पाँच प्रतिशत और इसकी मात्रा पॉइंट थ्री से पॉइंट थ्री एम एल पर लीटर प्रति एक लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर इसका छिड़काव कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।